आज हम बनाएँगे आलू और शिमला मिर्च की बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी सूखी सब्जी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ये मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल ले लिया है। जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें एक दो पिंच हींग, आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे, बारीक कटी हुई अदरक डाल देंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। कुछ सेकंड के लिए इन्हें भून लेंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज के सॉफ्ट हो जाने तक इसे भी हमने ऐसे ही भूनना है। अब हम इसमें अपने कटे हुए आलू डाल देंगे। प्याज के साथ आलू को भी हम भून लेंगे। आलू पर फ्रेंड्स जब एक बढ़िया क्रिस्पी कोटिंग आ जाती है तो सब्जी का टेस्ट डबल हो जाता है। अच्छे से मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और ढककर हम इसे पका लेंगे, जिससे आलू पर एक बढ़िया क्रिस्पी सी कोटिंग भी आ जाएगी और आलू हमारे साथ साथ सॉफ्ट भी हो जाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू पर एक बढ़िया क्रिस्पी पिंक सी कोटिंग आ गई है। इस स्टेज पर हम इसमें अपनी कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। ये मैंने 250 ग्राम शिमला मिर्च को अच्छे से धोकर मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट किया हुआ है। मिक्स कर देंगे और आलू के साथ शिमला मिर्च को भी हम भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम करके दो से तीन मिनट के लिए इसे भी हम ढककर पका लेंगे, जिससे कि शिमला मिर्च भी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम ढक्कन को हटाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, शिमला मिर्च पर भी एक बढ़िया क्रिस्पी सी कोटिंग आ गई है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक से डेढ़ छोटा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। सूखी सब्जी में धनिया पाउडर का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है और स्वादानुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस स्टाइल से आलू और शिमला मिर्च की सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप भी इस रेसिपी को फॉलो करके एक बार यह सब्जी ज़रूर बनाएँ, आपको भी बहुत ही पसंद आएगी। अब गैस की फ्लेम को लो करके आलू और शिमला मिर्च के सॉफ्ट हो जाने तक हम इसे ढककर पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू हमारे लगभग 90% तक कुक हो गए हैं। अब हम इसमें एक रफली कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। इससे टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है और सब्जी देखने में भी बढ़िया लगती है। अब हम इसमें बाकी के मसाले डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। पौना छोटा चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इससे भी सब्जी में टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को लो करके दो से तीन मिनट के लिए हम इसे दोबारा से ढककर पका लेते हैं।
दो मिनट के बाद ढक्कन को हटाएँगे और सब्जी को हम चेक करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू और शिमला मिर्च की सूखी स्वादिष्ट सब्जी हमारी बनकर रेडी है। इसे आप रोटी, परांठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching. Good bye.